Hello friends, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ aloo gobhi ki sabji. जैसे हम एकदम बिल्कुल शादियों में खाते हैं ना, बिल्कुल उसी टेस्ट में सेम वैसे ही हम बनाएँगे घर पे। और फ्रेंड्स, अगर आप इस मेथड से बनाएँगे ना तो आपकी aloo gobhi ki sabji बिल्कुल वैसी ही लगेगी। तो चलिए बिना देर किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। तो यहाँ पे मैंने aloo gobhi बनाने के लिए ले लिया है gobhi. तो ये gobhi के फूल हैं जिसको मैंने अच्छे से धुल लिया है और एक एक फूल इसको मैंने अलग कर लिया है। बड़े बड़े साइज़ के ही रखिएगा, ज़्यादा छोटे साइज़ के नहीं, नहीं तो फिर वो टूट जाता है ना, तो उतना अच्छा फ्लेवर नहीं लगता, मिक्स हो जाता है। तो सबसे पहले हम इसमें लेंगे यहाँ पे बाउल और उसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पे फिर मैंने डाल दिया है एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर। तो ये कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। उसके बाद फिर हम डाल देंगे एक चम्मच यहाँ पे गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें डाला है धनिया पाउडर। और उसके बाद फिर अब हम डालेंगे इसमें नमक। तो ये मैंने काला नमक का यूज़ किया है। और उसके बाद फिर मैंने डाल दिया है यहाँ पे मैंने एक चम्मच ये अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा ऑयल और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। फ्रेंड्स, मैरिनेट करके जब हम aloo gobhi बनाएँगे ना तो gobhi ना फीकी नहीं लगेगी, बिल्कुल बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा उसमें। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है दही। तो एक से डेढ़ चम्मच दही है और इन सबको अच्छे से मसालों में मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद ये देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है सारे मसालों के साथ। तो जो हमारी gobhi है ना बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगी, एकदम फीकी फीकी नहीं लगेगी और बहुत ही Tasty लगेगी, उसका बिल्कुल अलग ही टेस्ट हो जाता है। तो यहाँ पे अब हम डाल देंगे सारी gobhi जो हमने धुल के रखा था और इसको अच्छे से गोभियों के साथ सारे मसालों को अच्छे से हम मिला लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिला लिया है और ये बहुत अच्छे से gobhi में मिक्स हो गई है। और इसको अब हम रख देंगे ढक के आठ से दस मिनट के लिए, तब तक हम उसके बाद का प्रोसेस करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने ना दो आलू ले लिए हैं जिसको मैंने अच्छे से छील लिया है और छील के लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है और इसको मैंने पानी में भिगो के रखा है जिससे वो आलू काले ना पड़े। और उसके बाद फिर हम यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे और उसके बाद उसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे तेल का ज़्यादा यूज़ किया है क्योंकि अब हम फ्राई करेंगे आलूओं को, तो उसमें मैंने आलूओं को डाल दिया और अच्छे से अब हम थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हल्का सा फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट। तो ये देखिए आलू हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। तो उसी तेल में मैंने अब डाला है आधी छोटी चम्मच यहाँ पे साबुत जीरा और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है मिर्ची। तो दो हरी मिर्च मैंने इसमें डाली है और इसको भी सिर्फ लंबे कट करके और ऐसे डाल दिया है।
और उसके बाद अब हम डालेंगे यहाँ पे प्याज। तो मैंने प्याज को ना एक मीडियम साइज़ के प्याज को लंबा लंबा कट किया है और उसको हम डाल के तेल में और हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसको भी थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो जब हमारे प्याज भून जाएगा उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो ये देखिए प्याज हमारा कलर चेंज होने लगा है थोड़ा सा। तो ये हमारा प्याज अच्छे से अब भून गया है। तो इसी के साथ अब हम डाल देंगे इसमें gobhi. तो जो मैरिनेट करके हम gobhi रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे और इसी प्याज के साथ हम gobhi को भी अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मसालों में लिपटी हुई gobhi ना बहुत टेस्टी लगती है और इस, इसमें ना अब आपको अलग से कुछ भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारे मसाले हमने इसमें ऑलरेडी डाल दिया है। तो इसको gobhi को हम अच्छे से भून लेंगे और gobhi के साथ ही हम आलू भी डाल देंगे जो फ्राई करके रखा था। और उसी के साथ फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है मटर। तो ये मैंने फ्रेश मटर का यूज़ किया है और इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे इन्हीं सब के साथ। तो सारी सब्जियों को हम ना लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से चार से पाँच मिनट अच्छे से मिलाते हुए हम भून लेंगे। और ये जब थोड़ा सा भून जाएगा फिर हम डाल देंगे इसमें नमक। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे डाल दिया इसमें नमक और इसको अब हम पानी अभी हम नहीं डालेंगे, इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये जो मसाले थे ना जो मैरिनेट किए थे, बस वही मसालों का पानी यहाँ पे हम थोड़ा सा डाल देंगे और इसको हम अच्छे से फिर हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, जो मसाले हमारे ऑलरेडी मैरिनेशन वाले थे बस उसी में आप आधे कप से भी कम में थोड़ा सा पानी डालिए और बस इसको आप ढक के ऐसे ही पका लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सब्जी हमारी थोड़ी सी पक गई है, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक पक जाएगी। फिर हम यहाँ पे डाल देंगे कटे हुए टमाटर। यहाँ पे मैंने कोई पेस्ट का यूज़ नहीं किया है। तो आप जब लास्ट में टमाटर डालेंगे ना तो जो टमाटर की फ्रेशनेस है ना वो सब्जी में ना सब्जी के फ्लेवर को और बढ़ा देती है। तो आप ऐसे बड़े-बड़े साइज़ में टमाटर काट के डालिएगा। तो ये देखिए इसको भी मैंने ढक के पका लिया था चार से पाँच मिनट तक। तो टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं और हमारी सब्जियां भी बिल्कुल अच्छे से पक गई हैं। फिर मैंने एक चम्मच यहाँ पे किचन किंग मसाला डाल दिया है और इसको भी मैंने अच्छे से मिला लिया है। तो
तो ये हमारी ना ऑलमोस्ट हमारी सब्जी बनके रेडी हो गई है। तो अब हम चेक कर लेंगे कि हमारी सब्जी हो गई है या नहीं। तो बीच-बीच में आप ढक के इसको पका लीजिएगा। और, और यहाँ पे अब हम हरे धनिए के साथ गार्निशिंग कर देंगे और ये हमारी halwai style aloo gobhi ki sabji बनके रेडी है। तो इसको मैंने सर्व किया था पूड़ी के साथ, तो आप चाहे तो इसको चपाती के साथ और चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.